नमस्कार आप देख रहे हैं निउस 30 एक्सप्रेस टीवी और मैं हूँ आपके साथ सीमनाम देव बढ़ते हैं आज की खास कप्रों की ओर और इस साथ ही प्रकुरानीपुर के किर्शी विभाग पहुँशे जहाँ नवनिर्मित भवन का निदिक्शन कीया इरिक्षन के दौरान उन्हें पत्रकारों को जानकारी देते हुए बताया कि बुंदेलखन क्रिशी छेतर है और यहां के किसानों को प्राकर्टिक खेती करनी चाहिए ताकि उनकी आई दोगों नहीं हो जाए वही जब पत्रकारों ने खाद की समझ से स्यावगत कराया तो मंतरी जी ने कहा कि जिले में वर्याप्त खाद उपलब्ध है और किसानों को समय पर खाद उपलब्ध कराये जाने के निर्देश भी दिये आज मैं प्राकृतिक खेती के पर काम करने वाले वाले वाधारित खेती के किसान स्रीश्याम जी गुपता के फार्म पर गया था जो यहां पर उपस्तित है सुबह सुबह वहां पर गया था और बहुत अच्छे तरीके से गुवाधारित प्राकृतिक खेती यह साड़े तीन एकड़के भी तरक कर रहे है उसर जमीन पर हरियाली लादी है वहां पर गयों से लेकर के मटर तक की बहुत अच्छी खेती किया है इनोंने अपने मेड ब रुपता की तरह से और भी किसान करें यह मैं उनकी सानों से जहां से गुंदेल खंड के किसानों से आमान करना चाहता हूं एक दूसरा फार्म क्या नाम था उसका काम देनुप्राकृतिक खेती के उन्होंने भी लगवक तीन एकड़ पर अपनी प्राकृतिक खेती पर काम किया है अपने खेचों के मेड़ बनाएं मेड़ों पर पेंड लगाये हैं यह खेटों के लिए उन्होंने उसको बटवारा किया है और बहुत फसली फसल को उगार रहे हैं थोटा सा उन्होंने उसके ऊपर अपनी सा आउे पॉसाला सूप ञूली Ho से वो कर रहें हैं और कि फलों की खेती उन्होंने लगा रखें यह ऐसारी घाय पर आधारित खेती आप में लोग जाकर के उसको देख सकते हैं उसका बर्मढ कर सकते हैं कि मानि अगायी प्रधानमंतिजी गहती पर बहुत बल दिया है और उम्हें मंदेल खंट के किसान भाईूं से कहना चाहूंगा कि अपने वो गाय का पालन करें और साथ साथ में वो गो आधारित गोवर गो मुत्र के आधार पर जीखाना अमृत जीवामृत के और नीमास्तर और घंजीवामृत के आधार पर वो अपने खेती को आगे बढ़ें उसके बाद जहांसी के जानी लक्षमी भाई केंदरी विश्वी जाले के भीतर में गया था और वहां पर चार संस्थाओं के प्रमुक और वहां के प्रशिव ज्यानिकों के साथ बाचीत करके बुंदेल खंट का कैसे उत्पादन और उत्पादक्ता बढ़ाई जाए और यहां के मौसम के अनकूल फसलों को कैसे लगाई जाए उस पर उनसे बाचीत किया है और उनको मैंने कहा है कि उत्तर प्रदेश के जो जीडीपी है उस जीडीपी को बढ़ाए जाने के दर्श्टी से बुंदेल खंट के पिश्टापन को दूर करने के लिए क्या उसमें इंटर्वेंसंस किया जा सकत हैं उस पर वो रिशर्च करें उन फसलों को आगे लाएं और यहां के अनकूल उसको राश्ट्री और प्रदेश के मानक पर उत्पादक्ता को कुछाने के लिए उस पर शोध और उसकी दौर था करें जहां सी जिले में आज की तारिक में साड़े साथ हजार मेट्रिक टन य है जिसमें से भंडर के भी तर साड़े 3000 में ट्रिक टन है वेयर हाउस में मैंने उनको कहा है कि इसको पर्याप्त मात्रा में निकाले कई पर फटलाइजर की कमी नहीं है आपके द्वारत तमाम जब्सक्राइब किया गया है तो का कमिया पाई नहीं मैं देखता हूं उसको ठ करने का प्रयास करता हूं मेरा काम है ठीक करने की दोस्तावनाना कौन सी फसल देखके आपको लगा च्छित में कहा है यहां की बहुत अच्छानों को मैं धनिवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने अपने खेतों में ग्यों की loneswing की हैं. और यह अच्छा है कि जितनी एरिया में गया, उन्स सारे एरिया में गैहूं की loneswing की fasal हमने देखी है. कुछ अस्थानों पर किसान भाई उन्हें मटर भी लगाई हैं. मटर के लिये थुढ़ा समय जरूर पीशे फूट गया है लेकिन मैं उमीद करता हूं कि उनकी फसल अच्छी हो और इस तरीके से यहां पर बढ़गरा सागर में अधरक की बहुत अच्छी खेती होती है उसको बहुत अच्छा उसको बनाया जाया सकता है यहां पर संभावना है बागवानी की बहुत अच्छी है जिसके मादा विश्वी दाले के वाइस चाहर थे उनको भी मैंने कहा है कि इस चेत्र में उसको बढ़ाये जाने के दर्श्टी से पहले अपने हां उन प्रयोगों को सुरूर करें उसरी पिसान के खेतों पर उता रहे हैं अब जाके देखें कि कैसे गोव सारा यह रखा हुआ है जब आप जाके देखेंगे तब पता लेगे गाएं